दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों ये जो plant आप देख रहे हैं टगर plant है और इसको chandni plant भी बोला जाता है। तो दोस्तों आज हम आपको यहाँ दिखाएंगे इस plant में आप गर्मी के मौसम में कौन सा फर्टिलाइज़र देंगे या कंपोस्ट देंगे जिससे आपका जो plant है मतलब सही ढंग से चलेगा और इसमें फूल बहुत सारा आएगा। और इसको गर्मी से जो धूप लगता है बहुत तेज़, तो उससे इसके अंदर मिट्टी में नमी बनाए रहेगा, वो फर्टिलाइज़र आपको यहाँ बोलेंगे हम। तो दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं, वीडियो देखते चलिए। यहाँ पर हम आपको पहले कंपोस्ट दिखाएंगे कि कौन सा कंपोस्ट इसके अंदर देना ज़रूरी है। दोस्तों इसके अंदर हम कटिंग भी किए थे इसको लगभग फरवरी महीना को 10 तारीख को। तो उसके बाद इसके अंदर डाल जो है नया नया डाल निकला है और इसके अंदर जो फूल है लगभग चालू हो चुका है। तो इसमें हम चाहते हैं कि और बहुत सारा फूल किस तरीके से आए, उसके लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं दोस्तों, जिससे कि आप लोग का भी हेल्प होगा। और अभी डाल को मतलब काटने का समय नहीं है अभी, जो हम डाल कट कर दिए फरवरी महीना में, इसके बाद अब अभी अब अप्रैल महीना हो गया, तो अप्रैल महीना में इसको कटिंग नहीं किया जा सकता है। जो ब्रांच है, जो डाल है, उसी में फूल होगा। हम आपको फर्टिलाइज़र यहाँ दिखाएंगे दोस्तों। दोस्तों ये जो फर्टिलाइज़र आप देख रहे हैं नीम का खली है यह। और इसके बाद जो फर्टिलाइज़र हम दिखाएंगे, ये वाला जो देख रहे हैं लाल रंग का, हल्का लाल रंग है, ये है पोटास। दोस्तों पोटास जो होता है आपको plant के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। ये आपको फूल के लिए, फूल का जो कलर है वो भी बहुत अच्छा आएगा इससे, और इसका जो डाल ब्रांच जो होगा वो भी मैंने सही रहेगा। और यहाँ जो देख रहे हैं यह बोन मिल है, यानी कि ये मवेशी के हड्डी से बनाया जाता है पीस करके मशीन द्वारा। तो दोस्तों इसका काम है आपके plant को जो बढ़ाव और उसका जो जड़ है, जड़ का मतलब बढ़ना, इससे बहुत ही अच्छा काम होता है। और इसके अलावा हम आपको एक चीज़ यहाँ दिखाएंगे जो फिटकिरी बोला जाता है दोस्तों, उसको इंग्लिश में एलम भी लोग बोलते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो फिटकिरी का काम है, आपके plant में यदि ग्रोथ नहीं हो रहा है, आप सब सब फर्टिलाइज़र दे रहे हैं, आप सभी प्रकार का कंपोस्ट भी दे रहे हैं, फिर भी देख रहे हैं कि आपके plant में क्या हो रहा है, फूल नहीं आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर फिटकिरी को देना बहुत ही ज़रूरी है। आपको तीन plant के लिए हम एक खाद लिए हैं और कंपोस्ट लिए हैं, तो इसके अंदर हम फिटकिरी जो आधा चम्मच लिए दोस्तों, इसी हिसाब से आपको देना है, ज़्यादा नहीं देना है। तो इसको हम सभी कंपोस्ट और जो खाद है इसको मिलाएंगे और मिलाने के बाद अपने plant के अंदर हम दिखाएंगे दोस्तों कितना मात्रा इसका पड़ेगा, ज़्यादा भी नहीं देना है और इसको कितना दिन बाद देना है। इसको आपको महीने में एक बार देना है।
और इसके बाद दोस्तों ये वाला जो फिटकिरी है, फिटकिरी को आप पानी में भी घोल करके दे सकते हैं। यदि मान लीजिए आपके पास फिटकिरी अभी नहीं है और इसको आप फर्टिलाइज़र के दे दिए तो बाद में आप मार्केट से फिटकिरी को लाएँ और उसको हथौड़ी से कूट करके आप जैसे पाँच लीटर पानी लिए, पाँच लीटर पानी में आप दो से तीन ग्राम उसको मिला दिए और मिला करके उसको आप अपने plant में दे सकते हैं। तो दोस्तों उससे भी आपको फ़ायदा होगा। और फिटकिरी को किस समय में अपने plant में नहीं देना है, इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा। बरसात के मौसम में बारिश का जो पानी गिर जाएगा, यानी कि जुलाई महीना या जून महीना जब बारिश होने लगेगा तो उस समय में आप फिटकिरी नहीं दीजिएगा, क्योंकि जो बरसात का मौसम का जो पानी होता है उसमें वो पावर होता है जो कि आपको फिटकिरी में होता है, तो उसको देने से डबल हो जाएगा तो नुकसान होगा आपके plant को। तो दोस्तों हमारा फर्टिलाइज़र यहाँ रेडी हो गया और हम इसको अपने plant का जड़ को थोड़ा हल्का हल्का गुड़ाई कर दे रहे हैं और इसके अंदर जो घास है उसको हम निकाल दे रहे हैं। तो दोस्तों आप जिस दिन फर्टिलाइज़र देंगे उस दिन क्या करेंगे, कोशिश करिएगा शाम को फर्टिलाइज़र देने के लिए। तो उससे क्या लाभ होगा, सारा दिन जो धूप लगेगा आपके plant के अंदर तो मिट्टी जो है थोड़ा सूख जाएगा। तो सूखने के बाद जो आप फर्टिलाइज़र या कंपोस्ट जो कुछ भी दे रहे हैं तो उसमें आपको फ़ायदा थोड़ा ज़्यादा होगा, क्योंकि जो आप इसको देंगे फर्टिलाइज़र को इसके ऊपर और पानी देंगे तो वो सूखने सकेगा। तो मान के चलिए आप सुबह में ही पानी दे देंगे तो फिर वो आप शाम को फिर फर्टिलाइज़र नहीं देने सकिएगा, नेक्स्ट दिन दे सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ देखिए जो बड़ा चम्मच होता है उससे मान के चलिए अंदाज दो चम्मच इसमें हम एक plant में दे रहे हैं, उसी हिसाब से आपको ये फर्टिलाइज़र देना है और इसको ठीक तीस दिन बाद बाद इसको देना है। जैसे मान लीजिए आप अप्रैल के स्टार्टिंग में दे रहे हैं तो फिर आपको अप्रैल के बाद मई में, मई के स्टार्टिंग में देना है, मई के बाद फिर जून के स्टार्टिंग में देना है। तो दोस्तों इस प्रकार से इस फर्टिलाइज़र को यदि आप देंगे तो आपका plant जो है सही तरीके से ग्रोथ भी होगा और इसके अंदर फूल भी अच्छा से आएगा। तो दोस्तों इसका हम रिजल्ट भी आपको दिखाएंगे अभी। ये वाला जो है अभी हम इसमें फर्टिलाइज़र दे करके आपको दिखा रहे हैं कि आप किस तरीके से फर्टिलाइज़र देंगे। दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं जो जड़ भी थोड़ा दिखाई दे रहा है, जो गुड़ाई करेंगे तो खूब ज़्यादा डीप तक नहीं करना है क्योंकि ये plant जो है बड़ा हो चुका है। और यदि आप इसको चाहते हैं कि हम इसको रिपोर्टिंग भी कर सकते हैं, मतलब इसको जो जड़ जो अंदर में रूट बाउंड हो जाता है उसको झाड़ने के लिए, उसको झाड़ करके फिर से यदि आप चाहते हैं कि थोड़ा इसमें मिट्टी दे दें तो दोस्तों उसको करने होता है कब, आपको अगस्त महीना में, यानी कि आपको जब बरसात खूब ज़्यादा पड़ेगा उस समय में आप करिएगा तो आपका plant जो है डैमेज नहीं होगा और वो मैनेज कर लेगा अपने को। तो दोस्तों इस तरीके से फर्टिलाइज़र देना है। फर्टिलाइज़र हम दे दिए और यहाँ देख सकते हैं हम जो दिखा रहे हैं डाल को हमने कट किए थे दोस्तों फरवरी महीना में।
तो फरवरी महीना में कट किए थे, यहाँ से हम एक डाल कट किए तो वहाँ से दो या तीन डाल निकला हुआ है और इसके अंदर फूल आना लगभग चालू हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर फूल आना चालू हो गया तो इसमें बहुत ही सारा फूल चाहिए। तो उस, इसके लिए हम जो है ये फर्टिलाइज़र आपको दिखाएँ कि आपका जो plant है तो इस समय में हम आगे भी बोल चुके हैं आपको, इस समय में अब गर्मी का मौसम पूरा पड़ गया, अप्रैल महीना हो गया तो इसमें अभी कटिंग कुछ नहीं होगा। आपका जो plant में जो भी डाल है, जो भी ब्रांच है तो उसी में फूल आएगा, लेकिन ये फर्टिलाइज़र आप दीजिएगा तब। तो दोस्तों यहाँ पर आइए हम आपको दिखा दिए इस plant को, और इसमें फर्टिलाइज़र भी दिखा दिया आपको कि किस तरीके से आप फर्टिलाइज़र देंगे, गुड़ाई भी हल्का कर दिया गया, और यहाँ पर हम दोस्तों पानी दे दिए। और इस plant को क्या करेंगे, पानी दे करके आप, ये शाम का समय है दोस्तों, हम जो फर्टिलाइज़र दे रहे हैं अभी लगभग पाँच बज चुका है, तो आपको गर्मी के मौसम में थोड़ा ध्यान दीजिएगा। जब भी फर्टिलाइज़र या कंपोस्ट जो भी दीजिए शाम को दीजिए। शाम को देने से क्या लाभ होगा, आपका जो रात का जो मौसम होता है थोड़ा ठंडा होता है, तो ये जो फर्टिलाइज़र है तो इसका जो आपका जो plant है इसके ऊपर कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं आएगा दोस्तों। दोस्तों यह पाँच दिन बाद का रिपोर्ट है। ये हमारा टगर plant जो है अभी ग्रोथ करना चालू कर दिया और इसका रंग भी जो है green green देखा जा रहा है आगे से, और इसके अंदर जो कली है, कली और फूल दोनों ही आना चालू हो गया, आप देख सकते हैं। और फूल इसका दोस्तों देखने बनता है। इसको ब्रांच को तो हम कट करके थोड़ा छोटा कर दिए, इसलिए थोड़ा छोटा दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपने plant को फूल बहुत लाना है, इस तरीके से हम आपको दिखा चुके हैं।